नमस्कार, बहुत स्वागत आपका anaadi TV पर। मैं हूं आपके साथ पारुल। खबरों की शुरुआत बड़ी खबर के साथ और बड़ी खबर भोपाल से है, जहां हुजूर विधानसभा के वोटर बन गए हैं वीडी शर्मा। हुजूर विधानसभा की वोटर लिस्ट में अपना नाम जुड़वा दिया है। दक्षिण पश्चिम विधानसभा से उन्होंने अपना नाम कटवा दिया है। खजुराहो लोकसभा सीट से सांसद है वीडी शर्मा। पिछले चुनाव में गोविंदपुरा से उन्होंने टिकट मांगा था, सभी नेताओं ने विरोध किया था। चार इमली में वीडी शर्मा का सरकारी आवास है। तो हुजूर विधानसभा के वोटर बन गए हैं वीडी शर्मा। और चुनावी लिहाज से भी ये महत्वपूर्ण उनका निर्णय कहा जा सकता है, क्योंकि इससे पहले जब पिछला चुनाव हुआ था तो गोविंदपुरा से उन्होंने टिकट मांगा था, जिसके बाद काफी विरोध भी हुआ था उस बात का। दक्षिण पश्चिम विधानसभा से अपना नाम कटवा दिया है उन्होंने और अब हुजूर विधानसभा से वो वोटर बन गए हैं। देखिए, अगर आ, कोई भी सिटीजन या कोई भी नागरिक चुनाव लड़ता है और तो जिस जगह से वो लड़ता है, अमूमन कोशिश यही करता है कि उस जगह का वो वोटर भी हो। लेकिन इस निर्णय के पीछे या हुजूर विधानसभा के अब जो वोटर बन गए वीडी शर्मा, उसके पीछे क्या मंशा हो सकती है, क्या सोच हो सकती है, इसे जानने की हम कोशिश करेंगे। यूं तो खजुराहो लोकसभा सीट से सांसद है वीडी शर्मा, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं और ऐसे में उनका ये निर्णय यूं ही नहीं लिया गया होगा। ब्रजेश चौकसी जी हमारे ब्यूरो हेड है, हमारे साथ इस वक्त न्यूज रूम से लाइव बने हुए हैं। उनसे हम जान लेंगे कि इस निर्णय के पीछे क्या मंशा हो सकती है वीडी शर्मा जी की, क्योंकि एक आम नागरिक से ऊपर प्रदेश अध्यक्ष है भारतीय जनता पार्टी के, खजुराहो से सांसद हैं और पहले दक्षिण पश्चिम विधानसभा से उनका नाम था, अब उन्होंने उनका नाम कटवाकर हुजूर विधानसभा में लिखवा दिया, यानी अब वो वोटर बन गए हैं उस क्षेत्र के। और इलेक्शन के लिहाज से ये कितना इंपॉर्टेंट हो सकता है, ब्रजेश जी से जान लेते हैं। ब्रजेश जी।
देखिए पारुल, ये निश्चित तौर पर बहुत बड़ी खबर है मध्य प्रदेश बीजेपी के लिए और मध्य प्रदेश की सियासत के लिए। वीडी शर्मा कोई एक आम मतदाता नहीं है, मध्य प्रदेश भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं। आप देखिए कि वो पहले दक्षिण पश्चिम से
विधानसभा सीट में जुड़वा लिया। हुजूर विधानसभा सीट मध्य प्रदेश की और भोपाल की उन चार सीटों में से प्रमुख है जो कि बीजेपी का गढ़ मानी जाती है, सुरक्षित सीट है। एक गोविंदपुरा को सुरक्षित माना जाता है, दूसरी सीट है हुजूर सीट। इसी हुजूर सीट से रामेश्वर शर्मा विधायक हैं। इससे पहले हम देख रहे थे वहां पे डागा विधायक थे। तो इस सीट को सबसे सुरक्षित सीट माना जाता है, बीजेपी का गढ़ माना जाता है। यदि वीडी शर्मा का यहाँ से नाम जुड़ता है तो उसके सियासी मायने भी निकाले जाएंगे और निकाले भी जा रहे हैं। इसलिए निकाले जा रहे हैं कि वीडी शर्मा पहले भी भोपाल से विधायक बनना चाहते थे, गोविंदपुरा से उन्होंने दावेदारी की थी, लेकिन उस समय हमने देखा था किस तरह से बीजेपी के तमाम विधायक और बड़े नेता एकजुट हो गए थे, उनकी खिलाफत करने लगे थे और उन्हें यहाँ से टिकट नहीं मिल पाया था। तब वीडी शर्मा प्रदेश अध्यक्ष नहीं थे। इसके बाद वो खजुरा, खजुराहो से हम देखते हैं कि सांसद बनते हैं और इसके बाद फिर मध्य प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष बनकर आ जाते हैं। मध्य प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष यदि हुजूर से चुनाव लड़ते हैं तो आप देखिए कि उनके लिए सबसे सेफ सीट होगी। वो पूरे प्रदेश में फोकस कर सकते हैं और सब तमाम जगह प्रचार कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे उनको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसको सीट पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि वहाँ पे सीट आसानी से बीजेपी निकाल लेती है, ऐसा बीजेपी का मानना भी है। और हमने देखा कि पिछली बार जब बीजेपी के तमाम बड़े नेता प्रदेश प्रभारी मध्य प्रदेश में थे, भोपाल में एक बैठक ले रहे थे, तब उन्होंने हुजूर के जो विधायक है रामेश्वर शर्मा, उनको ही इशारों ही इशारे में संकेत भी किया था कि उनको दूसरी फोकस करना चाहिए दूसरी सीटों पर भी। इससे साफ जाहिर होता है कि यदि वीडी शर्मा विधानसभा का चुनाव 2023 में लड़ेंगे तो हुजूर से लड़ सकते हैं, इसलिए उन्होंने दक्षिण पश्चिम से अपना नाम कटवाकर हुजूर में जुड़वाया। यदि ऐसा होता है तो रामेश्वर शर्मा को दूसरी सीटों पर फोकस करना पड़ेगा। दूसरी सीटों से अभिप्राय है कि एक तो मध्य सीट पर बीजेपी का निशान है जहां से आरिफ मसूद विधायक हैं, दूसरी सीट है हम उत्तर, जिसमें हम पहले भी देख चुके हैं कि रामेश्वर शर्मा वहां से चुनाव लड़ चुके हैं। ये दोनों ही गढ़ हैं एक तरह से आज की तारीख में कांग्रेस के, और यहाँ पे ध्रुवीकरण किया जा सकता है। हमने देखा मध्य प्रदेश में यदि दिग्विजय सिंह के खिलाफ साध्वी प्रज्ञा को उतारा था तो उसके पीछे भी ध्रुवीकरण था। यदि रामेश्वर शर्मा को मध्य में आरिफ मसूद के खिलाफ उतारते हैं तो ध्रुवीकरण का उद्देश्य रहेगा बीजेपी का। यदि उत्तर में आरिफ अकील के खिलाफ उतारते हैं तो एक अलग माहौल बनेगा और एक सीट हासिल करने की बीजेपी कोशिश करती दिखेगी। शायद यही एक वजह होगी, इस वजह से हुजूर से नाम जुड़वाया है वीडी शर्मा, यहाँ से दावेदारी दावेदारी कर सकते हैं, विधानसभा का टिकट उन्हें मिल सकता है। इसी कारण इस खबर के बाद कि उनका नाम दक्षिण पश्चिम से कटकर हुजूर में जुड़ा है, सियासी गलियारों में चर्चा है और मायने यही निकाले जा रहे हैं। पारुल,
बिल्कुल, और काफी महत्वपूर्ण होगा आगामी समय में ये देखना कि आखिर क्या निर्णय निकलकर सामने आता है। लेकिन पहले से ही अगर इस तरह की तैयारी है तो जो जाहिर सी बात है रामेश्वर शर्मा जी को भले ही कहा गया हो कि वो कहीं और भी ट्राई करें, कहीं और भी काम करें, और पहले भी कई ऐसे कार्यकर्ता हैं जो जाहिर सी बात है वो भी मंशा रखते होंगे, तो ऐसे में एक झटके के तौर पर भी देखा जा सकता है कि अब अगर वाकई यही सोच है तब रामेश्वर शर्मा जी को बाकी सीट्स पर भी काम करना शुरू कर देना चाहिए, या फिर कुछ और ये अंदर से कहानी निकलकर सामने आ रही है।
देखिए पारुल, यदि उनको इशारा किया है प्रदेश के आला नेताओं ने, जिस तरह प्रदेश प्रभारी ने, कि उनको भोपाल की अन्य सीटों पर भी फोकस करना चाहिए, निश्चित तौर पर उनका इशारा रहा होगा कि आप मध्य पर फोकस करें, उत्तर पर फोकस करें। और हम देखते हैं कि बीजेपी एक अनुशासित संगठन है। यहाँ पे संगठन यदि जो निर्णय ले लेता है तो चाहे वो विधायक का टिकट काटना हो या दूसरी जगह शिफ्ट करना हो, उसमें उतनी परेशानी नहीं होती। संगठन का निर्णय ही सर्वोपरि होता है और चाहे वो विधायक हो, मंत्री हो, यहाँ तक कि मुख्यमंत्री हो, उन वो भी निर्णय के खिलाफ नहीं जाते हैं और उसको मान्य कर लेते हैं। तो हो सकता है बीजेपी जिस तरह से हमने देखा है कि हारी हुई सीटों पर फोकस करती है, बड़े बड़े नेताओं को वहां पर जिम्मेदारी देती है और उन सीटों को जीतने की कोशिश करती है। तो इसी कोशिश के तहत में, क्योंकि एक मजबूत उम्मीदवार हो सकते हैं रामेश्वर शर्मा मध्य के लिए, आरिफ मसूद के सामने उतारा जाएगा तो निश्चित तौर पर जो सीट बीजेपी से चली गई थी, आरिफ मसूद ले गए थे पिछली बार, वो वापस हासिल करने की कोशिश होगी और वो सफल भी हो सकती है। तो ये एक रणनीति का हिस्सा भी हो सकता है। हालांकि अभी बहुत देरी की बात है, अभी बहुत समय है इसमें कि और भी क्या समीकरण बनते हैं, इसके बाद क्या समीकरण बनेंगे, उस आधार पर टिकट हुजूर से कटता भी है या नहीं कटता है किसी रणनीति के तहत। ये निश्चित तौर पर किसी रणनीति का हिस्सा तो ये माना जा सकता है कि एक क्षेत्र से मतदाता सूची से नाम कटा है, दूसरे क्षेत्र में जोड़ा, वो भी सुरक्षित सीट में। वैसे यदि वीडी शर्मा चाहते तो वो चार इमली में रह, रहते हैं तो दक्षिण पश्चिम में उनका नाम बर, बरकरार रह सकता था, लेकिन हुजूर में जोड़ने के सियासी मायने तो निकाले जाएंगे और निकाले ही जा रहे हैं। पारुल।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया ब्रजेश जी जानकारी देने के लिए। तो देखिए, बहुत महत्वपूर्ण निर्णय के तौर पर इसे देखा जा रहा है। यूं ही दक्षिण पश्चिम से हुजूर विधानसभा सीट के लिए वोट वोटर लिस्ट में अपना नाम नहीं जुड़वाया होगा, लेकिन अब ये जो निर्णय लिया है इसके पीछे कई वजहें खंगाली जा रही हैं। अब देखना होगा कि आगे इस चेंजेस के पीछे या इस परिवर्तन के पीछे क्या निर्णय लिया जा सकता है।